चलिए बच्चों, यहाँ पे क्या है, न्यूक्लियर फिजन है। देख लीजिए क्या चीज़ है। फिजन आपको पता है एक हैवी Nuclei टूटती है, ठीक है, लाइटर Nuclei में, और वो न्यूक्लियर रिएक्टर में ही करेंगे हम। तो न्यूक्लियर फिजन क्या है, एक ऐसा फिनोमिना है जिसमें हम हैवी न्यूक्लियस, जिसका जनरली मास नंबर 230 से ज़्यादा है, उसको दो या दो से ज़्यादा लाइटर Nuclei में तोड़ेंगे। अब यहाँ पे होगा क्या, अब यहाँ पे न्यूट्रॉन्स हम गिराएंगे इसके ऊपर, ठीक है, और जय हो मूवी का यहाँ पे शो चलेगा। देखो कैसे, देखो 92 यूरेनियम 235 है, ये ही सबसे बढ़िया होता है nuclear reaction करने के लिए, जबकि जनरली जो यूरेनियम मिलता है उसमें 238 सबसे ज़्यादा होता है, वो बहुत बेकार होता है, इसलिए natural uranium generally chain reaction जो हम आगे पढ़ेंगे वो करेगा नहीं, ठीक है। तो हमें ये चाहिए होता है 92 यूरेनियम 235, न्यूट्रॉन्स गिराते हैं, बैरियन क्रिप्टन दो लाइटर Nuclei में टूटा ये, तीन न्यूट्रॉन्स भी निकले, एक न्यूट्रॉन गिरा के तीन न्यूट्रॉन्स निकले और एनर्जी भी निकली। जनरली ये सारी रिएक्शन कितने जल्दी हो जाती है, देखो 1 नैनो सेकेंड में हो जाती है, और देखिए इससे कितनी ज़्यादा एनर्जी निकली, लगभग 200.4 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, बहुत ज़्यादा एनर्जी है, ठीक है। हुआ क्या, हैवी Nuclei पे न्यूट्रॉन गिराए, लाइटर Nuclei में टूटा, तीन न्यूट्रॉन्स ऑन निकले और हीट भी निकली जो आपकी न्यूक्लियर एनर्जी होती है, लगभग कितनी है वो 200.4 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, और लगभग वो एक नैनो सेकेंड में पूरा हो जाता है। अब देखिए यहीं से देखिए इस nuclear reaction से आपको कुछ दिख रहा होगा, एक न्यूट्रॉन गिराया, वो एक यूरेनियम के एटम से रिएक्ट करके तीन न्यूट्रॉन देगा। अब ये तीन न्यूट्रॉन फिर बाकी हर एक एक तीन तीन न्यूट्रॉन से रिएक्ट, तीन तीन यूरेनियम से रिएक्ट करेंगे, तो फिर क्या बनाएंगे, फिर दोबारा रिएक्शन होगी और हर एक तीन न्यूट्रॉन और निकालेंगे, तो एक से तीन बने, तीन से नौ बने, नाइन से ट्वेंटी सेवन बने, ट्वेंटी सेवन से फिर एट्टी वन बने, एट्टी वन से फिर टू फोर्टी थ्री बने, फिर सेवन ट्वेंटी नाइन बने, ऐसे ऐसे चलता रहेगा। तो ये एक तरह की बहुत सारी चेन रिएक्शन टाइप की हो जाती है, चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी चलती रहेगी, और एनर्जी भी देखो इतनी क्रिएट होती रहेगी, दो पॉइंट दो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट हर एक न्यूट्रॉन्स के निकलने के साथ, हर एक न्यूट्रॉन्स जब रिएक्ट कर रहे हैं तब बनती जाएगी और मल्टीप्लाई होगी बहुत ज़्यादा फैक्टर से, पहले तीन गुना, फिर नौ गुना, फिर ट्वेंटी सेवन गुना, फिर एट्टी वन, फिर टू फोर्टी थ्री, फिर सेवन ट्वेंटी नाइन, ऐसे ऐसे चलती रहेगी। अगर हम इसे कंट्रोल कर पाएँ कितना बढ़िया होगा, अगर हम इसे कंट्रोल कर पाएँ तो कितनी एनर्जी क्रिएट हो जाएगी, पीसफुल वे में हम उसे यूज़ कर सकते हैं। इन्हीं चीज़ों के लिए हमने न्यूक्लियर पाइल या न्यूक्लियर रिएक्टर बनाए होते हैं। बट अगर इसका गलत नुकसान हो गया, अगर ये किसी ऐसे लोगों को मिल गया, तो ये एटम बॉम्ब का रूप भी ले पाएगा, जैसे मैनहट्टन प्रोजेक्ट हुआ था, ओपनहाइमर ने करा था, वो तो खुद चिंता में पड़ गया था मैंने क्या बना दिया है। तो एटम बॉम्ब भी बन सकते हैं इसे। तो न्यूक्लियर चेन रिएक्शन बड़ी खतरनाक चीज़ है। एक गिराया तीन निकले, तीन ने नौ को बनाया, नौ ने सत्ताईस को बनाया, सत्ताईस ने एट्टी वन को बनाया, एट्टी वन ने टू फोर्टी थ्री, फिर सेवन ट्वेंटी नाइन, साथ में दो सौ, फिर दो सौ का तीन गुना, दो सौ का नौ गुना, दो सौ का सत्ताईस गुना, ऐसे ऐसे चलता रहेगा।
अगर हम इसे कंट्रोल कर पाएँ कितना बढ़िया होगा, पीसफुल प्रोसेस में कितनी एनर्जी क्रिएट हो जाएगी। जैसे जापान की सारी इकोनॉमी इसमें ही चलती है न्यूक्लियर एनर्जी में। अभी सुनामी हुई थी तो उन्हें बंद करना पड़ा था, ठीक है। अब अगर अच्छे से nuclear reaction चले तो हमें दो तीन चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे भैया ये न्यूट्रॉन्स लीक नहीं होने चाहिए, जहाँ भी न्यूट्रॉन्स लीक हो गई तो एफिशिएंसी कम हो जाएगी, ठीक है। तो लीकेज ऑफ न्यूट्रॉन्स नहीं होने चाहिए, उसके लिए हमें डिज़ाइन बहुत बढ़िया बनाना पड़ेगा। फिर क्या है, कुछ इम्प्योरिटीज़ होती हैं, इम्प्योरिटीज़ से हमें इन न्यूट्रॉन्स के एब्जॉर्प्शन को बचाना पड़ेगा। अगर ये न्यूट्रॉन ही एब्जॉर्ब हो गए तो चेन रिएक्शन कौन करेगा भाई, कंट्रोल वे में, ठीक है। तो absorption of neutrons by impurity बचाना पड़ेगा। अब क्या है, जो नेचुरल यूरेनियम है उसमें लगभग यूरेनियम 238, 90, 95% पाया जाता है। 235 बहुत कम पाया जाता है और एक और होता है 236 लगभग, वो भी कम पाया जाता है, या 234 होता है, सॉरी हाँ 435 और 38 होता है। तो 234 होता है वो भी कम क्वान्टिटी में, 235 और भी कम क्वान्टिटी में, और 238 सबसे ज़्यादा होता है। ये अगर एब्जॉर्ब कर लेगा ना थर्मल न्यूट्रॉन्स को तो दिक्कत आ जाएगी, ठीक है। तो ये तीन चीज़ें होता है। मेन चीज़ ये है रिप्रोडक्शन फैक्टर। रिप्रोडक्शन फैक्टर क्या है? रिप्रोडक्शन फैक्टर रेशियो है। रेशियो किसका? Rate of production of neutrons to the rate of loss of neutrons. मतलब कितने न्यूट्रॉन्स प्रोड्यूस हुए अपॉन कितने न्यूट्रॉन्स लॉस्ट हुए, उनका रेट का ratio. Rate of ratio, rate of production of neutrons to the rate of loss of neutrons. ये हमारा क्या होता है, के होता है रिप्रोडक्शन। ये अब जरा समझो, के अगर वन हुआ, जितने प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने ही लॉस्ट हो गए, जितने प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने ही लॉस्ट हो गए, जितने प्रोड्यूस हो रहे हैं उतने ही लॉस्ट हो गए। यही तो चाहिए, यही तो चाहिए ताकि nuclear reaction हो जाए। जितने चाहिए उतने यूज़ हो गए। अगर एक से ज़्यादा हो जाए, मतलब प्रोड्यूस ज़्यादा हो पा रहे हैं पर खप या लॉस्ट ज़्यादा हो नहीं पा रहे, यूज़ ज़्यादा नहीं हो पा रहे, तो ये एकदम से मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, और यही हमारी सबसे खतरनाक स्टेज होती है। इसे हम सुपर क्रिटिकल स्टेज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Super critical stage. और यहाँ पे एटम बॉम्ब बनने का यही होता है विश्लेषण। एटम बॉम्ब तभी बनता है जब प्रोड्यूस ज़्यादा हो और लॉस्ट कम हो। बट अगर के एक से कम होगा क्या होगा? प्रोड्यूस कम हो रहे, एब्जॉर्ब जल्दी हो रहे, प्रोड्यूस कम हो रहे, एब्जॉर्ब और हो गए, तो एक समय ऐसा आएगा कि सारे ही एब्जॉर्ब हो जाएंगे, प्रोड्यूस कुछ भी नहीं हो रहे, तो वहीं पे रिएक्शन रुक जाएगी। इसे बोलते हैं क्रिटिकल प्रोसेस। कौन सी वाली? सब क्रिटिकल। कौन सी वाली? सब क्रिटिकल। सब क्रिटिकल प्रोसेस में रिएक्शन रुक जाएगी। ज़्यादा होगा तो atom bomb, super critical explosion फटेगा, के इज इक्वल टू वन में सस्टेन रिएक्शन है, जितना बन रहा है उतना ही चाहिए। यह अब देखिए यहाँ पे जो न्यूट्रॉन्स हम गिराते हैं ये बहुत फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स होते हैं, इन्हें प्राइमरी न्यूट्रॉन्स कहते हैं। ये सेकेंडरी न्यूट्रॉन्स है, इन्हें हम स्लो करते हैं। स्लो किससे करते हैं? मॉडरेटर्स की मदद से स्लो करते हैं। मॉडरेट आप समझ ही जा रहे होंगे, फास्ट को स्लो बनाएगा तो वो मॉडरेटर है, स्लो डाउन करता है फास्ट न्यूट्रॉन्स को, और इसी की वजह से फास्ट न्यूट्रॉन्स फिर किस में कन्वर्ट हो जाते हैं, जब उन्हें मॉडरेटर कर देता है स्लो, तो वो बन जाते हैं आपके थर्मल न्यूट्रॉन्स। कौन से न्यूट्रॉन? थर्मल न्यूट्रॉन्स, ठीक है। तो फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को जब मॉडरेटर स्लो कर देते हैं तो वो बन जाते हैं थर्मल न्यूट्रॉन्स। मॉडरेटर्स कौन कौन होते हैं? हैवी वाटर होता है, ड्यूटेरियम होता है और पैराफिन वैक्स होती है, ठीक है। ये सारी चीज़ें होती हैं, ये आपको देखनी है, देख लेना साहब, देख लोगे, गुड। चलो न्यूक्लियर फ्यूजन देखेंगे अब।
चलिए बच्चों ये देखिए, ये क्या है आपका न्यूक्लियर फ्यूजन है। फ्यूजन आप लोगों को समझ में ही आता है क्या होता है, दो या दो से ज़्यादा लाइटर Nuclei को हम फ्यूज करते हैं और वो क्या बनाती है, हैवियर स्टेबल न्यूक्लियस बनाती है। देखो जो एटम बॉम्ब है वो फिजन पे बेस है, बट जो हाइड्रोजन बॉम्ब है जिसकी नॉर्थ कोरिया वो करता रहता है, हमें धमकी देता रहता है लोगों को, वो फ्यूजन पे बेस है, वो बना ही नहीं पाता कोई। जनरली फ्यूजन सन पे होता है। अगर हमें अभी तक ऐसी टेक्नोलॉजी बनी नहीं है जो फ्यूजन को कंट्रोल कर पाए। ये कुछ बेसिक्स रिएक्शन है फ्यूज़न की। देखो यहाँ पॉजिट्रॉन के साथ देखो कौन निकल रहा है, न्यूट्रिनो निकल रहा है, बीटा पार्टिकल के साथ एंटी न्यूट्रिनो निकलता है। अब थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन बहुत बढ़िया चीज़ है। क्यों चीज़ है, देखो हमें क्या करना है, ये जो दो लाइटर Nuclei होती है ना, लाइटर Nuclei के साथ एक दिक्कत है, इनके न्यूक्लियस इनके ऑर्बिट के बहुत क्लोज होते हैं। तो अगर हम दो को फ्यूज़ कराएंगे तो इनके बीच में कुलम्ब फोर्स बनेगा रिपल्शन वाला, Nuclei के बीच में कुलम्ब फोर्स है रिपल्शन वाला। इस बैरियर को पार करना इतना आसान नहीं है, बट हम इसे पार कर सकते हैं। कैसे? हम क्या करें, अपने मटेरियल का टेम्परेचर इतना हाई कर दें कि वो इस बैरियर को पार कर दे। कुछ रिएक्शंस के लिए टेम्परेचर किसका, मटेरियल का इतना हाई कर दें कि वो जो Nuclei के बीच में फोर्स ऑफ रिपल्शन है, कुलम्ब बैरियर है, उसे पास पार कर दे। तो उसी के लिए हमारी थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन है। और थर्मोन्यूक्लियर जो हमारा फ्यूजन रिएक्टर होगा उसका बेस ही यही होगा कि हमें पार्टिकल्स का टेम्परेचर या मटेरियल का टेम्परेचर इतना हाई करना पड़ेगा कि जो फ्यूज़ वाली मटेरियल्स हैं या एटम्स हैं उनके Nuclei का जो कुलम्ब बैरियर है उसको हम पार पा सकें, उससे हम पेनिट्रेट कर सकें। ये है। तो इसके लिए एक रिएक्शन ये रही, देख लेना आप लोग। बस यहाँ पे ये चैप्टर ख़त्म होता हुआ। अगर आपको देखना है तो हम, अ, न्यूक्लियर रिएक्टर का डायग्राम देख लेंगे और इसे ख़त्म करेंगे। चलिए बच्चों, आपके सामने न्यूक्लियर रिएक्टर का डायग्राम है, देख पा रहे हैं क्या क्या है न्यूक्लियर रिएक्टर के डायग्राम में, यहाँ दिख रहा है आप लोगों को। देखिए न्यूक्लियर रिएक्टर के डायग्राम में क्या क्या है। सबसे पहले आप देख रहे होंगे एक रेक्टेंगुलर सा है, उसमें क्या है देखो ऊपर की साइड वो तीन सौ तीन जो ट्राइडेंट बने हुए हैं वो क्या है, कंट्रोल रॉड्स हैं, नीचे शील्डिंग है, अंदर फिजन चैम्बर है, फ्यूल के रॉड्स डाल रखी, मॉडरेटर डालेंगे। अब देखो यहाँ पे कूलेंट है, कूलेंट का काम क्या है, कूलेंट हीट को रिमूव करता है, कहाँ से, आपका रिएक्टर से, और सराउंडिंग को भेजता है। पंप है, पंप से पानी जाएगा, ठीक है। फिर उसके आगे देख पा रहे होंगे आप सुपर हीटेड स्टीम है, स्टीम से क्या होता है, टरबाइन रोटेट करता है, टरबाइन रोटेट करता है और जनरेटर में हीट जनरेट हो जाती है। तो ये बेसिक सा है, आप ये डायग्राम देख लीजिए अच्छे से, देखिए एक मिनट तक डायग्राम देखें क्या क्या चीज़ें हैं, ठीक है। ये हमारा लास्ट टॉपिक है। पहले ये रेक्टेंगल है, उसके ऊपर कंट्रोल रॉड दिख रही है आपको, शील्डिंग है, फिजन चैम्बर है, ये सारी चीज़ें हैं, फ्यूल रॉड्स है, मोटरेटर है, बनाने क्या आएगा बना लेना। कूलेंट क्या करता है, हीट को क्या करता है, बाहर निकालता है, कहाँ से, न्यूक्लियर रिएक्टर से। हम यही तो चाहते हैं वो हीट बाहर निकले सराउंडिंग में। सराउंडिंग में हमने पंप से पानी भेजा होता है, पानी से बीच में देख रहे होंगे आप चैम्बर है, चैम्बर में क्या होता है, पानी होता है, पानी से स्टीम बनती है, स्टीम टर्बाइन को रोटेट करती है जिससे इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट हो जाती है। अब जब आप ये डायग्राम देख लेंगे इसके बाद अब देखिए यहाँ पे देखिए क्या चीज़ लिखी हुई, न्यूक्लियर रिएक्टर के जो जो मेन मेन चीज़ें हैं वो वो लिखी हुई। जैसे एक और बार डायग्राम दिखाऊंगा, पहले ये देखो क्या चीज़ है। Nuclear fuel, generally nuclear fuel कौन सा यूज़ करते हैं, या तो 92 यूरेनियम 235 करते हैं, या यूरेनियम 233 करते हैं, या प्लूटोनियम 239 करते हैं। अब मॉडरेटर का काम क्या है, देखो सुनो, जो आपने 92 यूरेनियम 235 में पहला न्यूट्रॉन गिराया, पहला न्यूट्रॉन गिराया वो आपका प्राइमरी न्यूट्रॉन है, और तीन न्यूट्रॉन बनेंगे उससे, उन्हें सेकेंडरी न्यूट्रॉन कहते हैं। वो सेकेंडरी न्यूट्रॉन बहुत ज़्यादा फास्ट मूविंग होते हैं, उन्हें स्लो करने के लिए हमें उन्हें रोकना पड़ेगा, रोकने के लिए उनसे एनर्जी लेनी पड़ेगी। वो कौन लेते हैं, मॉडरेटर लेते हैं। मॉडरेटर स्लो डाउन करते हैं फास्ट मूविंग न्यूट्रॉन्स को, जिन्हें हम सेकेंडरी न्यूट्रॉन्स कहते हैं। एग्जाम्पल है हैवी वाटर, पैराफिन और ड्यूट्रियम। इसके बाद कंट्रोल रॉड्स क्या हैं, कंट्रोल रॉड्स जनरली कंट्रोल करती है किसको, कैप्चर करती है। ये जो फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन को हमने स्लो कर दिया ना मॉडरेटर से, अभी भी वो घूम ही रहे हैं, उन्हें कैप्चर करने के लिए हम कंट्रोल रॉड लगाते हैं। कंट्रोल रॉड जनरली बोरॉन या कैडमियम की होती है। कूलेंट का काम क्या है, कूलेंट का काम क्या है, अब देखो न्यूट्रॉन्स भी आपने अलग कर दिए, जो वो क्यू बनी ना दो सौ पॉइंट दो मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट, उसे उस रिएक्टर से बाहर निकालो, बाहर निकालो, पानी रखा होगा, पानी की वजह से वो, मतलब पानी की वजह से वो जो हमारी हीट है वो एब्जॉर्ब हो जाएगी, पानी की स्टीम बनेगी, स्टीम टरबाइन को रोटेट करेगी और जनरेटर में एनर्जी मिल जाएगी। तो कूलेंट का काम क्या है, हीट को रिमूव करती है वो रिएक्टर से और सराउंडिंग को भेजती है। सराउंडिंग में पानी होता है, पानी गर्म होता है, स्टीम बनता है, स्टीम से टरबाइन रोटेट करेंगे और फिर वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी या कोई भी एनर्जी आपकी जनरेट हो जाएगी। जनरली कूलेंट क्या होता है, रूम टेम्परेचर या नॉर्मल टेम्परेचर में पानी या हैवी वाटर से काम चल जाता है, बट अगर हाई टेम्परेचर है तो कम से कम लिक्विड सोडियम का हमें यूज़ करना ही पड़ेगा। ठीक है, तो आप डायग्राम देख लीजिए, फिर इसे ख़त्म करते हैं। ये सारी चीज़ें भी आप याद रखिएगा। तो आपकी यहीं पे Nuclei ख़त्म होती हुई, मैं वो नहीं बता रहा न्यूक्लियर होलोकास्ट क्या होगा, ये है, है ना, एटम बॉम्ब किस पे काम करता है आपको पता है, न्यूक्लियर फिजन पे करता है, हाइड्रोजन बॉम्ब फ्यूजन पे करता है, तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता है। आप बस डायग्राम देख लीजिए, फिर इसे ख़त्म करते हैं। अब आपकी सेमीकंडक्टर बची हुई है बस, वो ख़त्म करेंगे, बाकी कुछ है नहीं। ठीक से देख लीजिए डायग्राम। चलिए मिलते हैं फिर किसी दूसरी यूनिट के बाद। अब सेमीकंडक्टर है वो पूरा थ्योरी पोर्शन है, उसे ख़त्म करेंगे, फिर मिलते हैं बाद में। Thank you.